दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोटो Ko Document Kaise Bana सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि हम अपनी Photo Ko Document Kaise Bana सकते हैं। कई बार दोस्तों क्या होता है कि हमारी जो फ़ोटोज़ होती है, फाइल होती है, किसी को अगर आपको सेंड करना है तो वो जो है आपको डॉक्यूमेंट फाइल में क्रिएट करके आपको सेंड करना होता है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से डॉक्यूमेंट स्कैनर आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। सिंपली गाइस आपको डॉक्यूमेंट स्कैनर इस ऐप को डाउनलोड करना है और इसे डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो गैलरी ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको उस Photo को सेलेक्ट करना है जिस Photo को आपको डॉक्यूमेंट बनाना है। तो यहाँ पर मैं अपनी फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हो जिस Photo को आपको डॉक्यूमेंट बनाना है। तो Photo सेलेक्ट करने के बाद आपको डन पर क्लिक करना है। मैंने यहाँ पर अपनी चार फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अपनी Photo को परफेक्टली आपको क्रॉप करना है। तो यहाँ पर आप अपनी हर एक Photo को परफेक्टली क्रॉप करने के बाद आपको इस नेक्स्ट एरो पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से आपको अपनी हर एक Photo को आपको जो है क्रॉप कर लेना है। इसके बाद जैसे आप इस नेक्स्ट एरो पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी जो है Photo यहाँ पर परफेक्टली यहाँ पर क्रॉप होकर के सेट हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं जो है हर एक Photo को यहाँ पर जो है क्रॉप कर लेता हूँ। तो इस तरीके से आपको अपनी हर एक Photo को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको परफेक्टली व्यवस्थित आपको हर एक Photo को आपको कट कर लेना है, जिससे कोई कोई Photo जो है एक्स्ट्रा कट ना हो। इसके बाद आपको इसे नेक्स्ट पर क्लिक करना और इसी तरह यहाँ पर आप चारों Photo मैंने सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो चारों Photo यहाँ पर आ चुकी है और इन चारों Photo को आपको पीडीएफ में कन्वर्ट करना होगा। तो यहाँ पर ये जो है आप देख सकते हो टिक ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये जो है हमारी पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट हो चुकी है। तो इसके लिए गाइस आपको करना क्या होगा, यहाँ पर ये जो है अभी पीडीएफ फाइल क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे ऊपर जो ये फाइल शो हो रही है। तो आपको सिंपली थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइज आपको पीडीएफ पर क्लिक करना है और पीडीएफ पर क्लिक करते यहाँ पर आप देख सकते हो ये पीडीएफ फाइल ओपन हो चुकी है। आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है और अगर आप शेयर करना चाहते हो किसी को तो शेयर पर क्लिक करके आप किसी को भी शेयर कर सकते हो। यहाँ पर पीडीएफ सेलेक्ट करने के बाद आपको शेयर पर क्लिक करना है और इसके बाद आप व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जहाँ पर भी शेयर करना चाहते हो इसे आप शेयर कर सकते हो। और दोस्तों अगर आप इसे सेव करना चाहते हो तो यहाँ पर सेव पर क्लिक करते ही ये जो है आप सेव पर क्लिक करने के बाद पीडीएफ पर क्लिक करना है और आपको my document पर क्लिक करना और ये आपके जो है डॉक्यूमेंट में सेव हो जाएगी। डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते ही आपके जो है मोबाइल में डॉक्यूमेंट फोल्डर में ये सेव हो जाएगी। इसके बाद इसको आप कहीं पर भी शेयर कर सकते हो। और इसके बाद गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अपनी फाइल मैनेजर में जाना है।
फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको जो है यहाँ पर आप देख सकते हो डॉक का ऑप्शन मिल रहा है, डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिल रहा है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल पर क्लिक करते हैं आपको अपनी सबसे ऊपर जो है आपको अपनी फ़ाइल शो हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी फाइल यहाँ पर शो हो रही है। तो इस तरीके से आप अपनी फ़ोटो को डॉक्यूमेंट में इस तरीके से बना करके आप किसी को भी शेयर कर सकते हो, जैसे कि आप अपनी सभी फ़ोटो को एक साथ में पीडीएफ बना करके आप किसी को भी भेज सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।